So hello and welcome दोस्तों, मैं हूं अर्को और आप देख रहे हो High-Tech Bro. दोस्तों आज का वीडियो होगा स्मार्टफोन्स के बारे में अंडर रुपीज थर्टी थाउजेंड। दोस्तों अगर आपका बजट थर्टी थाउजेंड है देन आप लोग के पास बहुत सारे ऑप्शन है, अलग अलग ब्रांड्स का बढ़िया फोन्स मिल जाएगा आप लोग को। बाकी दोस्तों हम लोग है आप लोग के लिए, हम लोग आप लोग के लिए बेस्ट फाइव पिक किए हैं और सभी फोन्स यहाँ पर अलग अलग ब्रांड्स का है, ताकि आप लोग जो ब्रांड प्रेफर करते हो उसका हिसाब से आप लोग चूज कर पाओ। तो वीडियो आगे पूरा एंजॉय कीजिए। वीडियो शुरू करने से पहले अगर हम लोग का चैनल पर न्यू हो तो प्लीज हम लोग चैनल High-Tech Bro को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। सब्सक्रिप्शन बिल्कुल फ्री होता है और नोटिफिकेशन को भी ऑन में सेट कर देना, ताकि हम लोग जब भी एक नया वीडियो डालें आपके पास सबसे जल्दी नोटिफिकेशन पहुंच जाए। और दोस्तों आगे अगर वीडियो पसंद आता है तो इस वीडियो को एक लाइक जरूर दे देना। तो दोस्तों फिफ्थ नंबर पे हम लोग के पास है वन प्लस की तरफ से वन प्लस नॉर्ड। दोस्तों ये थोड़ा सा पुराना फोन है, लेकिन ये फोन अभी भी सबका लिस्ट में होता है, क्योंकि इसमें आप लोग को एकदम टॉप नॉच स्पेसिफिकेशन देखने को मिल जाता है। इसमें आप लोग सिक्स पॉइंट फोर फोर इंचेस का एक फ्लूइड एमोलेड डिस्प्ले देखने को मिल जाता है। साथ में आप लोग को ninety hertz fast refresh rate और एच डी आर टेन प्लस का भी सपोर्ट देखने को मिल जाता है। परफॉर्मेंस के बारे में बात करें दोस्तों, इसमें आप लोग को स्नैपड्रैगन का सेवन सिक्सटी फाइव जी मिलता है, जो काफी बढ़िया परफॉर्मेंस प्रोवाइड करेगा और ये एड्रेनो सिक्स ट्वेंटी ग्राफिक्स के साथ आता है। कैमरास के बारे में बात करें दोस्तों, इसमें आप लोग क्वाड कैमरा सेटअप देखने को मिल जाता है पीछे में forty eight plus eight plus five plus two megapixels का, और सामने में आप लोग को डुअल कैमरा सेटअप देखने को मिलता है thirty two plus eight megapixels का। और इसके साथ आप लोग इसमें चार हजार एक सौ पंद्रह एम एच का बैटरी मिलता है और साथ में थर्टी वाट फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। और दोस्तों ये फोन फाइव जी भी है और इसमें आप लोग इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर भी देखने को मिल जाता है, लेकिन इसमें एक ही चीज मिसिंग है और वो है three point five M M audio jack. Finally अगर प्राइस के बारे में बात करें तो दोस्तों तीस हजार के अंदर में आप लोग को इस फोन का twelve G plus two fifty G वाला वेरिएंट देखने को मिल जाएगा। वैसे इसके स्टार्टिंग प्राइस है पच्चीस हजार, जिसमें आप लोग को six plus sixty four G वाला ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। बेस्ट बाय लिंक आप लोग को डिस्क्रिप्शन में देखने को मिल जाएगा। वैसे दोस्तों जितना भी सारा फोन है हम लोग का लिस्ट में, उन सबका बेस्ट बाय लिंक आप लोग को मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में। अगर आप लोग कोई भी फोन खरीदना है तो वहाँ से जाकर आप लोग जरूर खरीदिए। अगर वहाँ से आप लोग खरीदते हो तो हम लोग चैनल को थोड़ा सा मदद मिल जाता है और भी ऐसा वीडियो आप लोग के लिए लाने के लिए। दोस्तों उसके बाद फोर्थ नंबर पे हम लोग का लिस्ट में वीवो का तरफ से वीवो वी ट्वेंटी वन फाइव जी। इसमें आप लोग सिक्स पॉइंट फोर फोर इंचेस का एक एमोलेड डिस्प्ले देखने को मिल जाता है और साथ में आप लोग को इसमें ninety hertz fast refresh rate और एच डी आर टेन प्लस का भी सपोर्ट देखने को मिल जाता है। परफॉर्मेंस के बारे में बात करें दोस्तों, इसमें आप लोग डायमेंसिटी का एट हंड्रेड यू मिलता है। दोस्तों ये processor undoubtedly one of the best processor है, बट अगर आप लोग को हाई ग्राफिक्स में हर एक गेम खेलना है तो वो आप लोग नहीं कर पाओगे इस प्रोसेसर से, बिकॉज डायमेंसिटी का प्रोसेसर अभी तक गेमिंग साइड को उतना ज्यादा ध्यान नहीं दिया है। बट आशा करता हूँ आगे ये अपडेट देके ठीक कर देगा। वैसे आप लोग हर एक हाई एंड गेम्स खेल सकते हो इससे, बट मीडियम सेटिंग्स में। और इसके साथ आप लोग इसमें माली जी फिफ्टी सेवन के ग्राफिक्स देखने को मिल जाता है। कैमरास के बारे में बात करें दोस्तों, इसमें आप लोग ट्रिपल कैमरा सेटअप देखने को मिल जाता है पीछे में sixty four plus eight plus two megapixels का, और सामने में आप लोग को एक फोर्टी फोर मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा देखने को मिल जाता है। और इन सबका साथ आप लोग इसमें चार हजार एम एच का बैटरी देखने को मिल जाता है, जो थर्टी थ्री वाट फास्ट चार्जिंग को सपोर्ट करता है। दोस्तों इसमें भी आप लोग को थ्री पॉइंट फाइव एम का ऑडियो जैक देखने को नहीं मिलता है। बाकी इसमें आप लोग फाइव जी का सपोर्ट और इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर देखने को मिल जाता है। प्राइस के बारे में बात करें दोस्तों, इसके जो eight G plus one twenty G वाला वेरिएंट है वो आप लोग को मिल जाएगा ट्वेंटी नाइन नाइन नाइन, यानी कि तीस हजार के अंदर में ये फोन आप लोग को एट जीबी का रैम और एक सौ अट्ठाईस जीबी का इंटरनल स्टोरेज प्रोवाइड कर देगा। बेस्ट बाय लिंक डिस्क्रिप्शन में है।
दोस्तों थर्ड नंबर पे हम लोग का पास है सैमसंग की तरफ से सैमसंग गैलेक्सी A52। इसमें आप लोग को 6.5 इंचेस का एक सुपर एमोलेड डिस्प्ले देखने को मिल जाता है और साथ में आप लोग इसमें 90 हर्ट्ज फास्ट रिफ्रेश रेट का भी सपोर्ट देखने को मिलता है। परफॉर्मेंस के बारे में बात करें दोस्तों, इसमें आप लोग स्नैपड्रैगन का 720G मिलता है जो काफी डिसेंट प्रोसेसर है। लेकिन दोस्तों इस फोन का प्राइस को देख के ये प्रोसेसर थोड़ा सा लो एंड का लगता है, बट ऑब्वियसली ये काफी कैपेबल प्रोसेसर है। बट अगर इस फोन का आसपास के कंपटीशन को देखोगे तो उस हिसाब से ये थोड़ा सा पीछे रह जाता है। बाकी इसमें आप लोग एड्रेनो 618 का ग्राफिक्स देखने को मिल जाता है। कैमरास के बारे में बात करें दोस्तों, इसमें आप लोग क्वाड कैमरा सेटअप देखने को मिल जाता है पीछे में sixty four plus twelve plus five plus five mega pixels का, और सामने में आप लोग थर्टी टू मेगा पिक्सल्स का सेल्फी कैमरा देखने को मिल जाता है। और इसके साथ आप लोग इसमें चार हजार पाँच सौ एमएएच की बैटरी देखने को मिलता है और साथ में ट्वेंटी फाइव वाट फास्ट चार्जिंग का भी सपोर्ट देखने को मिल जाता है। बट दोस्तों सबसे खास फीचर है इस फोन का वो ये है कि इसमें आप लोग को आई पी सिक्स सेवन का रेटिंग देखने को मिलता है और कंपनी क्लेम करता है तीस मिनट तक आप लोग इस फोन को एक मीटर का पानी में डुबा के रख सकते हो, कुछ भी नहीं होने वाला है इसको। तो ये एक बहुत ज्यादा बढ़िया बात हो जाता है क्योंकि इस प्राइस सेगमेंट में ये सब कोई नहीं देता है। तो अगर आप लोग का फोन पानी वानी में गिर गया तो ये सेफ रहेगा। बाकी दोस्तों इसमें आप लोग इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर और थ्री पॉइंट फाइव एमएम का ऑडियो जैक भी देखने को मिलता है। बट एक ही चीज का कमी है इस फोन में, वो ये है कि ये फोन फोर जी है। अगर फाइव जी ये हो जाता तो ये बहुत ज्यादा बढ़िया बात हो जाता है। वैसे दोस्तों इस फोन का एक फाइव जी वेरिएंट भी है, लेकिन वो चौंतीस से पैंतीस हजार के अराउंड में है। अगर इस फोन का प्राइस के बारे में बात करें तो दोस्तों इसका जो eight G plus one twenty G वाला वेरिएंट है वो आप लोग को मिल जाएगा ट्वेंटी एट थाउजेंड रुपीज के अंदर में। दोस्तों उसके बाद दूसरे नंबर पे हम लोग के पास है Xiaomi की तरफ से एम आई इलेवन एक। दोस्तों इसमें आप लोग six point six seven inches का एक एमोलेड डिस्प्ले देखने को मिल जाता है और साथ में आप लोग इसमें H D R ten plus thirteen hundred nits brightness और one twenty hertz fast refresh rate का भी सपोर्ट देखने को मिल जाता है। परफॉर्मेंस के बारे में बात करें तो दोस्तों इसमें आप लोग को मिलता है स्नैपड्रैगन का एट सेवेंटी, जो ये प्राइस सेगमेंट में बेस्ट प्रोसेसर है। गेमिंग वगैरह करने में आप लोग को कोई भी दिक्कत इसमें नहीं आने वाला है। और इसके साथ आप लोग इसमें एड्रेनो सिक्स फिफ्टी का ग्राफिक्स देखने को मिल जाता है। कैमरे के बारे में बात करें तो दोस्तों इसमें आप लोग ट्रिपल कैमरा सेटअप देखने को मिल जाता है पीछे में forty eight plus eight plus five mega का और सामने में आप लोग ट्वेंटी मेगा का सेल्फी कैमरा देखने को मिल जाता है। और इन सबका साथ आप लोग इसमें चार हजार पाँच सौ बीस एमएच की बैटरी देखने को मिलता है, जो साथ में थर्टी थ्री वाट फास्ट चार्जिंग को सपोर्ट करता है। बाकी दोस्तों इसमें आप लोग थ्री पॉइंट फाइव एमएम का ऑडियो जैक देखने को नहीं मिलता है और इसमें आप लोग साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट सेंसर देखने को मिलता है और ये फोन फाइव जी भी है। फाइनली प्राइस के बारे में बात करें दोस्तों इस फोन का six G plus one twenty G वाला वेरिएंट है वो आप लोग को मिल जाएगा तीस हजार के अंदर में। बट अगर आप लोग इसका eight G B plus one twenty G वाला वेरिएंट लेना है तो आप लोग थर्टी टू थाउजेंड खर्चा करना पड़ेगा। बट दोस्तों मैं ये रिकमेंड करूंगा आप लोग को कि अगर आप लोग थर्टी टू थाउजेंड खर्चा करना ही है तो आप लोग वीवो I Q seven की तरफ भी देख सकते हो, वो भी काफी बढ़िया फोन है, उसका भी बेस्ट वैल्यू डिस्क्रिप्शन में देखने को मिल जाएगा। आपको खरीदना या डिटेल्स में उस फोन के बारे में जानना है तो आप लोग वहां से देख सकते हो। दोस्तों फाइनली नंबर वन पे हम लोग के पास है रियलमी की तरफ से Realme X seven Max। इसमें आप लोग एक सिक्स पॉइंट फोर थ्री इंचेस का सुपर एमोलेड डिस्प्ले देखने को मिल जाता है और साथ में आप लोग को इसमें थाउजेंड नीट्स का ब्राइटनेस, एच डी आर टेन plus और one twenty hertz fast refresh rate का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। परफॉर्मेंस के बारे में बात करें तो दोस्तों इसमें आप लोग को डायमेंसिटी का बेस्ट प्रोसेसर मिलता है, डायमेंसिटी ट्वेल्व हंड्रेड, जो एक सिक्स एन एम वाला चिपसेट है। कैमरा के बारे में बात करें दोस्तों इसमें आप लोग को ट्रिपल कैमरा सेट देखने को मिल जाता है पीछे में sixty four plus eight plus two mega pixels का और सामने आप लोग को एक सिक्सटीन मेगा पिक्सल का सेल्फी कैमरा देखने को मिल जाता है। और इसके साथ आप लोग इसमें चार हजार पाँच सौ एमएच की बैटरी देखने को मिलता है और साथ में फिफ्टी वाट फास्ट चार्जिंग का भी सपोर्ट देखने को मिल जाता है। और दोस्तों इस फोन में आप लोग को थ्री पॉइंट फाइव एमएम का audio jack, in display fingerprint sensor और फाइव जी देखने को मिल जाता है। फाइनली प्राइस के बारे में अगर बात करें तो दोस्तों इस फोन का जो स्टार्टिंग वेरिएंट है वो eight G plus one twenty G वाला वेरिएंट जो आप लोग ट्वेंटी सेवन थाउज़ेंड रुपीज़ के अंदर में देखने को मिल जाएगा। बट इसका जो twelve G plus two fifty G वाला वेरिएंट है, वो भी आप लोग को मिल जाएगा तीस हज़ार रुपये के अंदर में। तो अगर आपका बजट पूरा पूरी तीस हज़ार है तो आप लोग इसके साथ जा सकते हो। वैसे दोस्तों अगर आप लोग रियलमी का फोन लेना है तो आपके पास और एक ऑप्शन है रियलमी एक्स सेवन प्रो, उसका भी लिंक आप लोग को मिल जाएगा नीचे, उसको भी आप लोग चेक कर सकते हो। दोस्तों फाइनली बात करते हैं कौन सा फोन आपको लेना चाहिए। तो दोस्तों क्लियरली आप लोग को अगर एक ऑलराउंडर फोन चाहिए तो आप लोग को Realme X7 Max की तरफ जाना चाहिए। और अगर आप लोग गेमिंग के लिए ले रहे हो तो आप लोग के लिए बेस्ट ऑप्शन है Xiaomi का Mi 11X। बाकी अगर आप लोग को एकदम टॉप नॉच कैमरा परफॉर्मेंस चाहिए तो आप लोग Vivo V21 5G की तरफ देख सकते हो। स्पेशली अगर आप लोग सेल्फी कैमरा को ज्यादा प्रेफरेंस देते हो तो सभी का बेस्ट बाय लिंक आप लोग को डिस्क्रिप्शन में देखने को मिल जाएगा। कमेंट में जरूर बताइएगा आप लोग को वीडियो कैसा लगा। और दोस्तों वीडियो पसंद आया तो एक लाइक जरूर कर देना। और दोस्तों अगर आप लोग अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज कर लेना, क्योंकि 97% लोग अभी तक आप लोग सब्सक्राइब नहीं किए हो तो प्लीज कर लेना। तो दोस्तों यही था आज का वीडियो में, मिलते हैं आप लोग से अगला वीडियो में। Till then bye bye.